मैं आप सबसे आज के दिन एक जवाब चाहता हूं। आप सिर्फ एक नंबर बताओ कि कोई कितनी बार आपको बेवकूफ बनाए तो तब जाकर उसके चैनल को आप अनसब्सक्राइब करोगे। कितनी बार? सिर्फ एक नंबर तय करो।
मैं इंपॉर्टेंस उसका समझ लूँ तो मुझे भी टट्टी और पेशाब पीना पड़ेगा फिर।
Assalamu Alaikum Warehmatullahi Wabarakatuh. अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि वसहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। इसकी बातों से तो आपको ऐसे समझ में आया होगा कि Islam में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की Peshab Peena सिखाया गया है और Pakhana खाना सिखाया गया है।
ये है आपका मजहब मसीह साहब, ये है आपका मजहब। इससे अच्छा तो आप निकल जाओ, वरना फिर पेशाब और Pakhana खाना पड़ेगा आपको।
ये वीडियो देखने के बाद तो अभी आपको ऐसा लग रहा होगा जैसे कि Islam में फर्ज है, यानी कंपल्सरी है, जैसे कि Islam के अरकान पिलर्स में से है। आज मैं आपको एक सैंपल के तौर पर इस टॉपिक पर एक्सपोज करके बताना चाहता हूं कि ये लोग किस तरह अपनी ऑडियंस को बेवकूफ बनाते हैं। हकीकत यह है कि Peshab पीने की हदीस ज़ईफ है, गैर साबित शुदा है। इस टॉपिक पे हर एक हदीस की पूरी डिटेल्स मैं आपको इस वीडियो में आगे बताऊंगा। Pakhana खाने के ताल्लुक से तो ज़ईफ हदीस भी नहीं है, इरादे के बारे में एक हदीस है जो ज़ईफ है। मेरा चैलेंज है कि कोई भी सही हदीस पेश करो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा कंपेनियंस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की Peshab पिया करते थे, पेश करो, और उनकी Pakhana खाया करते थे, पेश करो। और अगर नहीं है तो पब्लिक स्टेटमेंट दो कि आपके पास कोई सही हदीस नहीं है और अपोलोजाइज करो। Islam में तहारत, सफाई की बहुत इंपॉर्टेंस है। नमाज में जिस्म पर, कपड़ों पर और नमाज की जगह पर कोई भी नजासत यानी कि गंदगी नहीं होनी चाहिए। अगर आप उस गंदगी नजासत की लिस्ट देखो Islam में तो बिल्कुल टॉप पर आपको Peshab और Pakhana मिलेगा। और जो चीज गंदगी है, नजासत है, वो खाने के लिए हराम है Islam में। सही हदीस में आता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी टॉयलेट के लिए जाया करते थे तो अपने साथ में पानी का टम्बलर, इदावतु मिन माइन यानी इस्तंजी भी, पानी का टम्बलर ले जाते जिससे वो अपने आप को साफ किया करते थे। आप बताओ, साबित शुदा प्रूवन चीजों को छोड़कर अनप्रूवन स्टेटमेंट्स के बेसिस पर इतनी बड़ी शख्सियत के ऊपर इस तरह से एतराज उठाना क्या ये सही है? ये बात हमारे क्रिश्चियन भाई बहुत अच्छी तरह से समझ सकते हैं। क्रिश्चियन स्कॉलर्स बताते हैं कि जीसस क्राइस्ट के बारे में कुछ गैर मुनासिब चीजें, जैसा कि आप देख सकते हैं, जो गॉस्पेल ऑफ सेंट थॉमस में दी हुई है, वो चीज को वो नहीं मानते। क्यों? क्योंकि gospel of Thomas Christian Bible के कैनोनिकल बुक्स में से नहीं है, में शामिल नहीं है, वो लोग उसे नहीं मानते। ये बात हमारे हिंदू भाई भी बहुत अच्छी तरह से समझ सकते हैं कि वाल्मीकि रामायण के जो सात कांड है उसमें जो सातवां कांड है उत्तराखंड, उसके अंदर राम के बारे में कुछ गैर मुनासिब चीजें मिलती है। उनका यह कहना है कि वो इस उत्तराखंड को नहीं मानते हैं कि ये ओरिजिनल वाल्मीकि रामायण का हिस्सा है। ये बात कही जाती है, सही है गलत है वो मुझे नहीं मालूम, लेकिन Islam में हम जब किसी हदीस को ज़ईफ बोलते हैं यानी कि वीक, या मौजू बोलते हैं यानी कि फैब्रिकेटेड, तो प्रूफ की बुनियाद पर बोलते हैं। अपनी बात को साबित करने के लिए ये वेबसाइट दिखा रहा है, लेकिन अब उसकी फेवरेट वेबसाइट Islam Q A, जिसके ऊपर कई बार उसने एतराज उठाया है, वो अब नहीं बता रहा है। और जो फेमस फतवा वेबसाइट जो टॉप सर्च रिजल्ट्स में से है इस्लाम वेब, वो नहीं बता रहा है। क्यों मालूम है? क्योंकि उन्होंने इस हदीस को ज़ईफ कहा है और ये कहा है कि नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशाब पाक नहीं थी। वो ये वेबसाइट को बताकर कह रहा है कि इसमें बहुत दलील दी हुई है, लेकिन ये वेबसाइट नहीं बता रहा है जो इस वेबसाइट के उठाए हुए सवालों का जवाब 2011 से प्रूफ के साथ दे चुकी है। इसे फतवा शॉपिंग कहते हैं। आप बताओ कि एक ग्रुप की गलत राय को Islam की टीचिंग के तौर पर पेश करना कैसा है? इन्हें इस बात को ऐसे पेश करना चाहिए था कि वो मुस्लिम्स के एक ग्रुप की राय के खिलाफ है, मुस्लिम्स के एक ग्रुप की राय के खिलाफ है। वो ये नहीं कह सकता कि वो Islam के खिलाफ है। इसे एकेडमिक ऑनेस्टी कहते हैं। लेकिन ये लोग ये ऑनेस्टी नहीं रख सकते। क्यों मालूम है? क्योंकि उनका पूरा नैरेटिव कोलैप्स हो जाएगा कि Islam गलत है। अब क्या होगा कि वो मुसलमानों के एक ग्रुप की राय के खिलाफ है। एक मिसाल से समझते हैं। एक ग्रुप है, उनकी वेबसाइट भी है, द फ्लैट अर्थ सोसाइटी, जो अपनी journals, research papers, pseudo scientific research, theories वगैरह के जरिए यह साबित करता है कि दुनिया चपटी है। अब अगर कोई इनकी मिसाल को देकर अपने फॉलोअर्स को कहे कि इससे साबित होता है कि साइंस गलत है, तो आप क्या कहोगे? आप ये कहोगे कि ये शख्स अपनी ऑडियंस को बेवकूफ बना रहा है। क्यों? एक ग्रुप की राय को साइंस की राय पेश करके साइंस को रिफ्यूट करना, ये तो ऑनेस्टी नहीं है ना। अगर ये लोग Islam के दुश्मन अपनी दुश्मनी में भी ईमानदारी रखें, तो जो टॉपिक्स में इन्हें इख्तिलाफ है उनकी दुकान का वन थर्ड स्टॉक, एक तिहाई स्टॉक खाली हो जाएगा। और ये रूल अगर वो बनाए कि ज़ईफ और मौजू हदीस, झूठी और फेक बातों को बुनियाद बनाकर Islam पे एतराज नहीं उठाएंगे, तो उनकी दुकान का और वन थर्ड स्टॉक खाली हो जाएगा। और जो बाकी वन थर्ड बचेगा, जेन्युइन सवाल, उनका हम लोग जवाब देंगे इंशाअल्लाह। लेकिन बेवकूफी यहां खत्म नहीं होती है। आगे देखिए,
As some of our wise men say is the water of paradise. यानी जितने, अ, लोग जन्नत में जाएंगे मुसलमान, तो आपको जो पानी मिलेगा वो मोहम्मद साहब के का असल में वो पेशाब मुबारक होगा। यार जहन्नम में कम से कम ये पेशाब तो नहीं मिलेगा ना ज़ुबैर साहब, पेशाब तो नहीं मिलेगा, आग एक बार झेल लेंगे यार, लेकिन ये पेशाब कौन पिएगा आप बताओ।
आप देखिए किस तरह अपने फॉलोअर्स को बेवकूफ बनाते हैं ये लोग। पहले तो ये बात किसी सही हदीस में नहीं है। दूसरा कि अगर तालाब के पानी से चाय बनाई गई है तो क्या इसका यह मतलब निकलता है कि पूरा तालाब चाय से भरा हुआ है? ये कहां दिया हुआ है कि जन्नत में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशाब पिलाई जाएगी? कहां दिया हुआ है? कहां दिया? चैलेंज है उनके लिए, लाओ लाओ, या तो अपोलोजाइज करो या तो माफी मांगो। मैं आप सबसे आज के दिन एक जवाब चाहता हूं, आप सिर्फ एक नंबर बताओ कि कोई कितनी बार आपको बेवकूफ बनाए तो तब जाकर उसके चैनल को आप अनसब्सक्राइब करोगे। कितनी बार? सिर्फ एक नंबर तय करो, तय करके अपने पास ही रखो। मैं अब आपसे Islam ke khilaf इन दुश्मनों के बेवकूफ एतराजों को डिबंक करने की मैं ये सीरीज चला रहा हूं। जिस दिन आप अपने नंबर तक पहुंच जाओ उस दिन आप इन बेवकूफ बनाने वालों के चैनल को जाकर अनसब्सक्राइब करो, और अगली बार यूट्यूब आपको अगर उनकी वीडियो सजेस्ट भी करे ना तो ये तीन डॉट्स दबा करके नॉट इंटरेस्टेड सेलेक्ट करें। और देखते रहिए मेरे साथ इन वीडियोस को, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि हमारी अगली वीडियो मिस ना हो। अब आइए देखते हैं इन सब हदीसों की एनालिसिस। एनालिसिस बताने से पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूं। ये लोग कहते हैं कि कोई तो इस्लामिक स्कॉलर है जिसने इस हदीस को मोतबर कहा है, रिलायबल कहा है, तो इस वजह से वो क्या कहते हैं कि हमें दोष नहीं दे सकते हैं, हम तो स्कॉलर को कोट कर रहे हैं। ये तो ऐसी मिसाल है जैसे डॉक्टर ऑपरेशन करता है, किसी पेशेंट की डेथ भी हो जाती है, डॉक्टर ने बेस्ट कोशिश की, इस वजह से उसे सजा नहीं दी जाती। इसे देखकर कोई डाकू जिसने मर्डर किया है वो कहता है वो डॉक्टर को सजा नहीं दी ना, इसलिए मुझे सजा नहीं दे सकते। हम इन Islam के दुश्मनों से कहते हैं तुम Islam को अटैक करने आए हो ना, तुम्हारे पास तो प्रूफ होना जरूरी है, जरूरी है तुम्हारे पास प्रूफ होना। हमारे स्कॉलर्स अगर मिस्टेक करते हैं ना तो हम उनके साथ दलाइल शेयर करते हैं, वो एक्सेप्ट भी करते हैं, अपना ओपिनियन चेंज भी करते हैं। ये हमारा इंटरनल इशू है। जब तुम अटैक करने आए हो तो तुम्हारे पास Islam को अटैक करने के लिए ठोस प्रूफ होना चाहिए, और प्रूफ नहीं है तो अपोलोजाइज करना होगा। मैं प्रूफ दे रहा हूं, हदीस को क्यों ज़ईफ है प्रूफ दे रहा हूं। आइए पहली हदीस से शुरू करते हैं। इस पहली हदीस में आया है कि उम्मे ऐमन ने गलती से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशाब पी ली और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे पेट में कभी दर्द नहीं होगा। लेकिन यह रिवायत मुनक़ते है, ज़ईफ है, इसकी सनद में रावी मिसिंग है, सनद में ब्रेक है। हुसैन बिन हुरैस जो रावी है, इमाम इब्न हजर कहते हैं कि ये दसवें तबके का रावी है, बारह तबकों में से दसवें तबके का रावी है। आप देखेंगे कि तबे ताबईन के बाद के जमाने का रावी है और वो बयान कर रहे हैं याला बिन अता जो ताबई है और जो दसवें तबके के रावी है उनकी ताबईन से मुलाकात ही नहीं हुई।
यानी कि कम से कम एक रावी मिसिंग है, और रावी जब मिसिंग है तो यह बात साबित नहीं होती है। चेन बहुत मजबूत हो लेकिन बीच में से टूटी हुई है, पानी का पाइप बहुत अच्छा लगा हुआ है लेकिन बीच में कनेक्शन टूटा हुआ है, इलेक्ट्रिक वायर बहुत अच्छी क्वालिटी का है लेकिन बीच में कनेक्शन कट है, तो क्या करंट पहुंचेगा या पानी पहुंचेगा? समझने की बात है, ये चीज साबित शुदा नहीं है। ये सेम बात इस दूसरी हदीस में भी दी हुई है, लेकिन ये हदीस सख्त ज़ईफ है क्योंकि इसकी सनद में एक मतरूक रावी है। मुहद्दिसीन ने इस रावी की हदीसों को तर्क कर दिया था, यानी कि छोड़ दिया था। ये तीसरी हदीस देखिए, इस हदीस में आता है कि Prophet Muhammad ﷺ ने उस बांदी से कहा कि लक़द इहतज़रत मिन नारी बिहिज़ारिन, ये पेशाब तुम्हारे लिए जहन्नम की आग से ढाल होगी। शेख अल्बानी कहते हैं कि ये जो आखिरी हिस्सा है इस हदीस का ये शाज़ है, और ये रिवायत जो मुसन्नफ अब्दुल रज़्ज़ाक में आती है इब्न जुरैज से, वो हदीस मुरसल है, मतलब कि एक आखिरी हिस्सा ज़ईफ है, गैर साबित शुदा है। यानी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनके पेशाब पीने के ताल्लुक से कोई फजीलत साबित नहीं है। ऊपर का हिस्सा अगर सही भी हो तो बांदी ने वो गलती से पिया, वो बेड पैन जैसा मामला था, उसने गलती से पिया और गलती इस्लाम के अंदर माफ है। लेकिन इस बारे में दलील की रोशनी में अगर आप सही बात जानना चाहते हैं तो शेख शोएब अरनौत ने अबू दाऊद की अपनी चेकिंग में बताया है कि इस हदीस का जो शुरू का हिस्सा है वो भी साबित नहीं है, यानी कि पूरी की पूरी हदीस ज़ईफ है। क्योंकि इमाम ज़हबी ने हुकैमा बिंत उमैमा, ये राविया जो इस हदीस के अंदर है, उनके बारे में मीज़ानुल एतदाल में लिखा है कि ये राविया गैर मारूफा है। इमाम इब्न हजर ने कहा है ला तुरफ, यानी कि वो जानी जाती नहीं है, और इसे सिर्फ इमाम इब्न हिब्बान ने मोतबर कहा है। और मुहद्दिसीन के नजदीक अगर इमाम इब्न हिब्बान अकेले होते हैं किसी को मोतबर कहने में तो वो बात काफी नहीं है, वो मानी नहीं जाएगी। मतलब कि ये हदीस पूरी की पूरी ज़ईफ है, ये बात ज्यादा स्ट्रांग है। फिर भी अगर कोई आर्ग्यू करता है कि नहीं, तो शेख अल्बानी का जो व्यू है कि लास्ट लाइन जिसमें फजीलत आई है वो ज़ईफ है, वो भी एक व्यू है। जिस किसी तरह से आप देखो, पेशाब पीने की कोई फजीलत साबित नहीं होती, पेशाब पीने के ताल्लुक से कोई बात यहां नहीं मिलती। कोई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के बाहर लाइन नहीं लगी होती थी कि लोग आए हैं पेशाब लेने के लिए। आपके पास कोई एक सही हदीस मौजूद नहीं है जिसके अंदर यह बात दिया हो कि सहाबा पिया करते थे। ये चौथी हदीस भी बताई जाती है जिसमें दिया है अनस बिन मालिक रदियल्लाहु अन्हु के घर के कुएं में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशाब किया, लेकिन ये हदीस ज़ईफ है, गैर साबित शुदा है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर एक रावी है उबैदुल्लाह बिन नुमान अल-मिनकरी, जिसकी कोई तौसीक नहीं मिलती, यानी कि वो रावी अननोन है। बल्कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम तो ये है कि जो नहाने की जगह है, जहां ठहरा हुआ पानी हो, ऐसी जगहों पर जहां पे लोगों को तकलीफ हो सकती है, वैसी जगहों पर पेशाब उल्टा ना किया जाए। Pakhana खाने के बारे में यह हदीस बताई जाती है जिसमें आता है कि जाबिर बिन अब्दुल्ला रदियल्लाहु अन्हु ने एक इरादा किया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का Pakhana वो खाएं, लेकिन ये नहीं बताया जाता है कि यह हदीस ज़ईफ है।
बल्कि यहां तक आके इमाम ज़हबी ने अपनी किताब मीज़ानुल एतदाल में इसी हदीस का हवाला देकर कहा है कि इसहाक बिन सल्त जो रावी है वो सख्त मुनकर रिवायतें बयान किया करता था इमाम मालिक से, और उन्होंने कहा है कि इसकी पूरी सनद अंधेरे में है। आप इसमें देख सकते हो कि कई अननोन रावी है। पूरे उलमा की कमेटी ने भी इस हदीस को ज़ईफ में शुमार किया है। आखिर में एक सवाल मेरे जहन में आ रहा है कि ये सब बातें इतनी सिंपल है, जो बातें मैंने कही ये कोई बहुत बड़े जीनियस को समझ में आएगी ऐसा नहीं है, बहुत सिंपल सी बातें हैं। ये लोगों को ये बातें क्यों नहीं पता है, ये लोगों को ये बातें समझ में क्यों नहीं आती है? तो हकीकत तो ये है कि उनकी आंखें अंधी नहीं है, उनके दिल जैसे कि अंधे हो जाते हैं उनके उस तास्सुब और उस नफरत की वजह से। मैं लोगों से अपील करता हूं कि हम सबको इंसाफ से काम लेना चाहिए, हम सबको सच्चाई की तलाश करनी चाहिए, जो सच है और सही बात है उसे कबूल भी करना चाहिए। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं ये अंधी नफरत को ख़त्म करिए। आइए हम सब सच्ची बात को देखकर उसे कबूल करें। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।